दिवाली की पूजा के लिए हमें सबसे पहले एक चौकी लेनी है, उस पर एक नया लाल कपड़ा बिछाना है और चावल से अष्टदल कमल बनाना है। और नीचे ही आप देख रहे होंगे, इस तरीके से हमें पीले या सफ़ेद चावल से नौ ढेरियाँ बनानी है और उस पर मिट्टी का दीपक रखना है। और ये तीन जगह चावल थोड़े थोड़े रखने हैं जिस पे हम मूर्ति स्थापित करेंगे। अगर आप नई मूर्ति हर साल लाते हैं तो इसी विधि से उनकी स्थापना कीजिए। तो ये देखिए मैं मूर्तियाँ लेके आई हूँ। लक्ष्मी माता हमें हमेशा हाथी पे बैठी हुई लेनी है और गणेश जी जो है चूहे पे बैठे हुए लेने हैं। और साथ में एक कुबेर जी मैं हर साल मिट्टी के लाती हूँ। जो मिट्टी की मूर्ति होती है ये सिर्फ एक साल के लिए ही पूजनीय मानी जाती है, यानी एक पर्व से दूसरे पर्व तक। तो हम दिवाली के दिन उनको लाते हैं, फिर एक से एक साल बाद जब नई मूर्ति की स्थापना हो जाती है, दिवाली के अगले दिन पुरानी मूर्तियों का विसर्जन कर देते हैं। तो ये देखिए, फिर गणेश जी को हम लोग पान के पत्ते पे बिठाएंगे और लक्ष्मी माता को कमल के फूल पे बिठाया जाता है। कमल का फूल बहुत बड़ा है, उसमें मूर्ति डगमगाती है, तो इसलिए कमल की एक दो पंखुड़ियाँ तोड़ के हम उस पर लक्ष्मी माता को बिठा देंगे। और मैंने ये अलग से भी आसन लगाया है, अगर आपने नया कपड़ा बिछाया है तो आप अलग से आसन नहीं भी लगा सकते हैं, ये तो अपनी इच्छा के अनुसार है, क्योंकि वो नया कपड़ा जो है वो आसन के लिए ही लगाया जाता है जो चौकी पे बिछाते हैं। और लक्ष्मी माता के बगल में विष्णु जी की मूर्ति रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप दिवाली के दिन लक्ष्मी, गणेश, कुबेर और विष्णु जी चारों लोगों का साथ में पूजन करते हैं तो लक्ष्मी माता आपसे अति प्रसन्न होती हैं। तो ये हमने विराजमान कर दिया और सबको अब जल से स्नान कराएंगे। सबसे पहले हमें पूजा स्टार्ट करने से पहले भी जितनी भी हमने सामग्री ली है सब पे एक बार शुद्ध जल छिड़क लेना है, उसके बाद ही हमें ये स्थापना स्टार्ट करनी है। तो हम लक्ष्मी, गणेश, कुबेर जी और विष्णु जी को गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करा देंगे। उसके बाद इनके वस्त्र और आभूषण पहना देंगे। ये छोटे छोटे कपड़े हैं, आप अपनी मूर्ति के साइज़ के ले आइए, मार्केट में आराम से मिल जाता है। तो इनको पहना के फिर इन्हें विराजमान कर देंगे। उसके बाद हम कलश स्थापना करेंगे। कलश स्थापना जैसे मैं हर पूजा में दिखाती हूँ, सेम उसी विधि से करना है। कलश पूजा कर जो है के बिना कोई भी पूजा संपूर्ण नहीं मानी जाती, इसलिए कलश स्थापना करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप दिवाली के दिन कलश स्थापना ज़रूर कीजिए। और ये गणेश जी को पहना दिया मैंने, ऐसे ही लक्ष्मी माता को और कुबेर जी को भी तैयार कर लेंगे। लक्ष्मी माता को लाल वस्त्र पहनाया जाता है, गणेश जी को पीले और कुबेर जी को सफ़ेद। अगर सफ़ेद नहीं मिलता है तो आप कुबेर जी को पीला भी पहना सकते हैं। और इसके बाद जो सब पहले मैंने दिए दिखाए थे ना नौ, अगर आपकी चौकी बहुत बड़ी है तो आप चौकी पे सामने जो है नौ ढेरियाँ लगा के चावल, पीले या सफ़ेद चावल की उस पर रख सकती हैं, नहीं तो जैसे मैंने चौकी के नीचे रखा है ऐसे रख सकते हैं। तो जैसे ही हम भगवान जी को विराजमान कर देंगे उस और कलश स्थापना कर देंगे, उसके तुरंत बाद हम लोग जो हमारी दिए थी उनको जला देंगे। उनका गंग से कुमकुम, चावल और हल्दी से टीका करेंगे नौ दियों का, उसके बाद उनको प्रज्वलित कर देंगे। इसको दीपदान, नौ दियों का दीपदान बोलते हैं। उसके बाद हम अपनी पूजा स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने श्री यंत्र और कुबेर यंत्र रखा है और ये मैंने स्टार्ट कर दिया। इसके बाद जो हमने चरण कमल बनाए हैं, इनकी भी पूजा करेंगे। आप चाहें तो जो रंगोली वाले चरण कमल होते हैं वो भी लाके उनसे भी बना सकते हैं। तो पहले लक्ष्मी माता के चरणों की पूजा करेंगे, दीपक की पूजा करेंगे। जैसे ये नौ दीपक जल जाएंगे उसके बाद हम अपने घर के अनेक अनेक सदस्यों को बोल देंगे कि वो लोग घर के चारों तरफ, चारों कोनों में दिए जलाना, मोमबत्ती जलाना स्टार्ट कर दें और आप दूसरी तरफ अपनी पूजा करते रहिए। तो कलश स्थापना हो गई। अब हम मूर्ति में सबसे पहले प्राण प्रतिष्ठान कराएंगे, जिसके लिए ये मैंने कुश की घास का लिया है। आप चाहें तो जो हरी दूब होती है वो भी ले सकते हैं। पाँच, सात या ग्यारह उस पर कलावा बीच में बांध के और ऐसे गणेश जी के हृदय से पाँच, सात, ग्यारह बार अपने हृदय पे लगाएंगे और बोलेंगे अपना जो भी स्थान है, नाम है, तिथि है, सब ज्ञात कराते हुए बोलेंगे कि मैं इस तिथि में इस जगह से, इस स्थान से आपकी मिट्टी रूपी प्रतिमा में प्राण प्रतिष्ठान करा रहा हूँ। इस पर्व पे आप इसमें आके विराजमान होइए और हमारे परिवार पे अपनी कृपा कीजिए। तो इस तरीके से बोलते हुए मैं अपने हृदय से पाँच सात बार कराना है। ये मिट्टी की प्रतिमा है तो इसमें सिर्फ हृदय से कराने से ही हो जाता है। और इसके बाद आप बीच में देख रहे होंगे जहाँ पे मैंने ये श्री यंत्र और कुबेर यंत्र रखा है, वहीं पे थोड़ी सी खड़ी धनिया रखी हुई है। तो ये भी दिवाली के दिन रखना बहुत ज़रूरी होता है पूजा में। और इसके बाद हम चावल लेंगे, जल लेंगे, फूल लेंगे और कुछ पैसा लेंगे, यानी कुछ रुपए लेंगे दक्षिणा। और इसके बाद जो है संकल्प लेंगे पूजा का और चढ़ा देंगे। संकल्प लेना भी मैंने आपको बहुत बार बताया है। इसके बाद हम सबका टीका करेंगे। गणेश जी को हल्दी, कुमकुम और सिंदूर से टीका करना है। और जो आपके पति पत्नी अगर साथ में पूजा कर रहे हैं तो जो पति हैं वो गणेश जी, कुबेर जी और विष्णु जी की पूजा करेंगे और जो पत्नी है वो लक्ष्मी माता की पूजा करेंगी। तो गणेश जी के बाद लक्ष्मी माता को हम लोग सिंदूर से और लाल कुमकुम में हल्दी मिला के, अगर आपके पास केसर है तो आप हल्दी और केसर मिला के कर सकते हैं, अगर केसर नहीं है तो हल्दी और कुमकुम मिला के टीका लगाएंगे लक्ष्मी माता को स्पेशली। वो स्वर्ण तिलक के बराबर माना जाता है। तो ये दिवाली के दिन करना बहुत ज़रूरी होता है। और दो कौड़ियाँ मैंने सफ़ेद रखी है, दो पीली, ये भी रखना बहुत ज़रूरी है। इन सब चीज़ों की आपको पूजा करनी है। मैं बहुत ही सिंपल, वैसे दिवाली की कई तरीके से पूजा होती है, लेकिन जो बहुत ज़रूरी है, यानी इतना आपको अगर चाहते हैं लक्ष्मी माता की कृपा आपके परिवार पे प्राप्त हो तो इतना तो आपको करना ही करना है। तो इसलिए मैं बहुत ही सिंपल और साधारण पूजा बता रही हूँ, क्योंकि दिवाली के दिन सब लोग बिज़ी रहते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं होता है, तो इसलिए एकदम छोटी सी सिंपल पूजा बता रही हूँ, ताकि सच्चे मन से पूरे हृदय भाव से आप पूर्ण विधि के साथ बहुत ही छोटी सी पूजा दिवाली के दिन कर सकते हैं।
ये मैंने चौकी बनाई है, इसको चाहे तो आप बहुत अच्छे से सजा भी सकते हैं, लेकिन मैंने बहुत सिंपल इसलिए रखा है ताकि किसी को परेशानी ना हो। तो अब लक्ष्मी माता को भी वही टीका कर रहे हैं। इसके बाद विष्णु जी को हल्दी से टीका करेंगे और हल्दी नहीं है तो पीला चंदन या हल्दी से टीका करना है विष्णु जी को। और कुबेर जी पे भी, कुबेर जी और विष्णु जी पे ध्यान रखिएगा, सिंदूर नहीं चढ़ाना है, सिंदूर सिर्फ लक्ष्मी माता गणेश जी पे। इसके बाद लक्ष्मी माता को कमल का फूल चढ़ाएंगे और ये गुलाब का फूल देख रहे होंगे आप डंडी सहित, ये भी लक्ष्मी माता को दिवाली के दिन चढ़ाना बहुत ज़रूरी होता है। गुलाब का फूल जब भी लीजिएगा डंडी सहित लीजिएगा और कमल का फूल। तो जो स्त्री है यानी जो पत्नी है वो लक्ष्मी माता को हर चीज़ चढ़ाएंगी, उनकी पूजा करेंगी, और जो पुरुष हैं यानी पति हैं वो बाकी और भगवान का। सबको इसके बाद चावल चढ़ाएंगे, विष्णु जी को पीला फूल, गणेश जी को पीला फूल और गुलाब की पंखुड़ियाँ चढ़ानी है, और जो कुबेर जी हैं इनको सफ़ेद या पीला फूल। इसके बाद सबको माला चढ़ाएंगे फूलों की। वो जो मैंने प्लास्टिक की माला पहनाई थी वो तो ऐसे ही था श्रृंगार के लिए, लेकिन ये फूलों की माला जो है ये ज़रूर चढ़ानी है। और आप जो चीज़ चढ़ा रहे हैं वो अपने मन में बोलते रहिए। जैसे आप गणेश भगवान को चढ़ा रहे हैं तो ओम श्री गणेशाय नमः तंदुलम समर्पयामि, ओम श्री गणेशाय नमः पुष्पम समर्पयामि, इस तरीके से। और लक्ष्मी माता को चढ़ा रहे हैं तो ओम श्री महालक्ष्मी नमः तंदुलम समर्पयामि, ओम श्री महालक्ष्मी नमः, इस तरीके से। लक्ष्मी माता का एक अलग मंत्र होता है दिवाली के दिन का, वो भी मैं भी आपको बता दूंगी। इसके बाद आपने जो भी आपके घर में इम्पोर्टेंट पेपर है, जैसे चेकबुक है, पासबुक है, और अगर ये दिवाली जो होती है ये अक्टूबर या नवंबर के महीने में पड़ती है, उसके बाद शादी सीज़न स्टार्ट हो जाता है, तो आपके घर में कोई शादी ब्याह है उसका निमंत्रण पत्र है, ये सब चीज़ें आप पूजा में रख सकते हैं। सब पे टीका चल लगाना है, सब पे फूल चढ़ाना है, सब पे चावल चढ़ाना है। और जो चार कौड़ियाँ थी, दो पीली दो सफ़ेद, उन पे भी टीका चावल कुमकुम चढ़ाना है, फूल चढ़ाना है। और श्री यंत्र कुबेर यंत्र पे भी, कलश पे भी, और जो हमने नौ दीपक जलाया था उन पे स्टार्टिंग में करना है। यानी हर चीज़ की आपको दिवाली के दिन पूजा करनी है। सब पे कुमकुम से टीका और चावल चढ़ाना है। तो ये देखिए मैं सब पे चढ़ा रही हूँ फूल चावल कुमकुम, और ऐसे ही आपको भी करना है। और विष्णु लक्ष्मी माता का एक मंत्र होता है जो दिवाली के दिन करना बहुत ज़रूरी होता है। ये देखिए, ये दो जोड़ी पान का पत्ता लिया, उस पर थोड़ा सा चावल, दो लौंग, दो इलायची और दो कपूर वो सुपारी रखी है। ये भी मुख शुद्धि के लिए भगवान को चढ़ाया जाता है। और लक्ष्मी माता को दो जोड़ी कमल गट्टा चढ़ा चढ़ाया जाता है दिवाली के दिन। ये बहुत ज़रूरी होता है चढ़ाना। और अगर आप चाहते हैं लक्ष्मी माता की कृपा आप पे हो तो आप ये ज़रूर चढ़ाइए। सबको वस्त्र भी चढ़ाया जाता है। अगर आपके पास वस्त्र नहीं है तो ऐसे आप थोड़ा थोड़ा कलावा तोड़ के सबके नाम से वो चढ़ा सकते हैं।
और है तो गणेश जी को वस्त्र चढ़ा दीजिए जैसे हम चढ़ा रहे हैं। अगर नहीं है तो आप रुमाल का कपड़ा ले आइए, लक्ष्मी माता के लिए ब्लाउज का पीस या दुपट्टा इस तरीके से ले आइए और वो चढ़ा दीजिए। तो जब मेरे पास होता है तो मैं चढ़ा देती हूँ, जब नहीं होता है तो मैं रुमाल का कपड़ा ले आती हूँ या गणेश जी के लिए पीला गमछा ले आती हूँ, इस तरीके से चढ़ा देती हूँ। और ये श्रृंगार का सारा सामान चढ़ाना है, ये जितना सामान है ये सब हमें पहले भगवान के सामने रख देना है टी उनके नाम से। और जो स्त्री हैं, जो पत्नी है, वो लक्ष्मी माता को सब चढ़ाएंगी और जो पुरुष हैं वो और भगवान को। उसके बाद सब पे हल्का हल्का टीका लगा देना है और चावल एक आभूषण, ये दिवाली में लक्ष्मी माता को चढ़ाना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप सुहागिन हैं तो हर साल बिछिया ला सकती हैं। हम लोग हर साल बिछिया चढ़ाते हैं, लेकिन इस बार कुछ और चढ़ा रहे हैं। तो आप बिछिया ले आइए, उसको लक्ष्मी माता को चढ़ाइए और उसके बाद रख दीजिए। फिर आगे कोई नया त्यौहार पड़ेगा तो उसमें आप पहन सकती हैं, करवा चौथ में पहन सकती हैं, तो इस तरीके से कर सकती हैं। उसके बाद ये जो वस्त्र थे इन सबको साइड में उठा के रख दिया है क्योंकि चौकी पे जगह नहीं थी। एक बार आप चढ़ा दीजिए, उसके बाद वहीं पे, वहाँ से हटाना नहीं है, वहीं पे बगल में रख सकते हैं। इसके बाद गणेश जी को हम पीला जनेऊ पहनाएंगे और जनेऊ जो है थोड़ा सा तिरछा करके पहनाना है। और विष्णु जी को भी पीला जनेऊ पहनाएंगे, कुबेर जी को सफ़ेद जनेऊ पहनाएंगे। और ये जो वस्त्र और श्रृंगार का सामान था ये उठाना नहीं है हमें, वहीं पे बगल में रख देना है, ये सब कुछ सुबह हटाना है। तो ये देखिए हमने जनेऊ पहना दिया। अगर आप वस्त्र कपड़ा नहीं ला सकते हैं तो आप जनेऊ और कलावा का टुकड़ा चढ़ा सकते हैं। इसके बाद घर में कुछ बना हुआ प्रसाद ज़रूर चढ़ाएं। खीर बहुत ही पसंद होती है लक्ष्मी माता को। दिवाली के दिन उनको खीर खिलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो हम लोग हर साल तो जो घर में जितना बनता है सब कुछ चढ़ाते हैं, सब बिना लहसुन प्याज का बनाते हैं, लेकिन इस बार मैंने बहुत छोटा किया है ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो, इसलिए सिर्फ खीर पूड़ी चढ़ा रही हूँ। तो आप सबसे पहला प्रसाद जो है वो जो भी आपके घर में बना है वो माता जी को चढ़ाइए। कुछ नहीं बना सकते तो खीर बना लीजिए और खीर ज़रूर चढ़ाइए। तो ये हो गया। ये देखिए मेरे घर में बहुत ही मतलब प्रेम से की जाती है पूजा, इसलिए किस तरीके से भगवान जी को खिलाया जा रहा है जैसे वो असली में खा रहे होंगे। तो आप भी ऐसे ही श्रद्धा प्रेम से चढ़ाइए। उसके बाद जो भी दिवाली में चढ़ाया जाता है आपके यहाँ, कुछ जगह पे मट मिठाई चढ़ाई जाती है, खील बतासे चढ़ाए जाते हैं, कुछ जगह पे लाई चना ये सब चढ़ाया जाता है। तो आपके यहाँ जो चढ़ाया जाता है वो सब प्रसाद में धीरे धीरे करके सबको चढ़ाइए एक एक करके। जो आपने कलश रखा है कलश पे थोड़ा सा चढ़ाइए, और जो हमने श्री यंत्र कुबेर यंत्र रखा है उस पर चढ़ाइए। ये जो श्री यंत्र कुबेर यंत्र है बहुत ही सस्ता है, आराम से मार्केट में मिल जाता है पूजा की शॉप पे। तो आपके पास नहीं है तो इस दिवाली आप ज़रूर लाइए।
और उसको अपनी पूजा में रखिए। पूजा करके आप उसे रख दीजिए, फिर हर साल जो है यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए लक्ष्मी माता को लाल फल चढ़ाया जाता है, चाहे आप सेब चढ़ा दीजिए या अनार चढ़ा दीजिए, दोनों उस टाइम पे आराम से मिल जाते हैं। और विष्णु जी को, गणेश जी को और कुबेर जी को कोई भी पीला फल या कोई फल चढ़ा सकते हैं। तो उनको हमने केला चढ़ा दिया और लक्ष्मी माता को सेब या अनार चढ़ा दीजिए। उसके बाद सारा प्रसाद हमें थोड़ा थोड़ा चढ़ाना है और दीपक जलाना है, आरती करनी है, क्षमा याचना करना है, दक्षिणा करनी है और हमारी छोटी सी सिंपल सी साधारण सी लक्ष्मी जी की पूजा दिवाली पे संपूर्ण हो जाएगी और माता एकदम बहुत ज़्यादा प्रसन्न होंगी और हमारे परिवार पे हमेशा अपनी कृपा बनाए रखेंगी। फिर देखिए मैं जल पिला रही हूँ। मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि कूस के घास से बनी हुई जो मैंने ये बनाया है, इससे जल पिलाना बहुत ही शुभ माना जाता है और भगवान इससे तृप्त हो जाते हैं। तो आप भी एक बना के रख लीजिए और हर साल इसी से जल पिलाइए। इसके बाद हम दीपक जलाएंगे और ये घी का दीपक है, तो आप एक घी का दीपक जला दीजिए और ऐसे बड़े उसमें जलाइए ताकि वो रात भर जल सके। तो हमारा मंत्र था लक्ष्मी माता का, ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसिद्धे प्रसिद्धे श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। ये दिवाली के दिन ये मंत्र ज़रूर बोलिए। मैं इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो बस हमारी दिवाली की छोटी सी पूजा हो गई।